Hello everyone and welcome to our brings peace. I hope के तुसी सारे बिल्कुल ठीक हो मौँगे. आज तो मैं एक नम्या सीरी स्टार्ट करन जा रहे हैं. जेरे विच की मैं बेसिक बोड़िस दे ड्राफ्ट तो स्टार्ट करांगी. तो फिर असी बेसिक बोड़िस दे ड्राफ्ट अड़ाप्ट करके एक वोर्किंग पैटन थेयर करांगे. ते वोर्किंग पैटन नो अड़ाप्ट करके फिर असी कप्ड़े दे उपर कटिंग करांगे ते फिर स्टिचिंग करांगे. ते basic bodies ते draft नो adapt करके असी different तरह ने tops और कुड़िया बनावांगे I hope this journey is going to be very fun-filled and बहुत सारा सानु कुछ सिखनु भी मिलेगा ते जे तुसी मेरे चैनल नो अचे तक सब्सक्राइब नहीं किता then this is the time, please consider subscribing to my channel I am sure it will be very useful especially beginners लही, I am sure it will be very useful today we will make a basic bodice block and basic bodice block बनावनली सानु चाहिदिया ने सिरफ length, across shoulder, round chest and round waist बस इस दे अलावा सानु होर कोई भी measurements नहीं चाहिदिया ते length है गिया 15 inches, natural waist curve तक across shoulder इसके इस दे वे चैगिया 14.5 inches तुसी अपनिया measurements लेयो round chest is equal to 40 inches and round waist in this case is equal to 34 inches ते एक सानु measurement चाहिदिया होएगी armhole दा curve बनावनली आवली measurement लेंली सानु round chest measurement दा 40 inches इन्नु असी 6 नाल दिवाइद करला मांगे ते 40 divided by 6 is equal to 6.6 ते एदे वेच असी 1 inch add करांगे 6.6 plus 1 is equal to 7.6 armhole ले असी जदो curve ले ना ते सनु एवली measurement दी जरूरत पहेगी shoulder slant या shoulder drop जड़ाया हों mark करनदे बाद असी अपनी round chest measurement नो 6 नाल दिवाइद करके एवली measurement असी कड़नी हा तुसी अपनी जिन्नी वी round chest measurement हैगी और नो 6 नाल दिवाइद करके ओदे वीच 1 inch add करना है ते तो आट ये वाली measurement आजाएगी इस तो अलावा across shoulder नो असी 2 नाल दिवाइद करके यूज करांगे 14.5 divided by 2 is equal to 7.25 inches मतलब की 7 7 inch एथे जेडियां भी measurements में लिखियां ने ए सारियां actual measurements है और इना दे विच सिरफ में half inch ease add कीती है round chest and round waist थे length तुसी अपने natural waist curve तक लेनी है एक cross shoulder 13 होंदा है ते ओनो असी 2 नाल दिवाइद करना है ते इत्थे 14 सी ता सवसत हो गया round chest नो असी 4 नाल दिवाइद करके यूज करांगे ते अद्दा इंचे दे विचीज भी आड़ करांगे ते round waist नो भी असी 4 नाल ही डिवाइद करना है ते ओने विच भी 1 इंचीज आड़ करनी है ते बस एवल यह measurements यूज करके साड़ा basic bodice block त्यार हो जाएगा जेनू adapt करके तुसी किसे भी तरह अदर top यहां कुड़ती बना सकते हो ते चलो हून start कर दिया drafting currently में दो colors यूज करूंगी blue नाल में front दिया सारिया markings यू करूंगी ते red दे नाल सारिया back दिया markings we will start with the front सब तो पहला जिननी साड़ी length है असी A तो B तक एक mark लगाल मांगे 15 inches दा 15 inches असी length mark करनी है थे so हुन ए दो points A to B हो गई साड़ी length 15 inches इस तो अगे हुन एक cross shoulder 14.5 या total जेनू की असी 7.25 calculate कीता सी divide करके 2 देनाल ते हुन इत्थे असी 7.25 दा mark लगाल मांगे जिस point नू असी नाम देद मांगे C दा so हुन ए तो लेके C तक हो गया सड़ा 13 इस दे बाद round chest थी measurement दा mark लगान तो पहला आसी shoulder slant दा mark लगा मांगे C point तो 3 4th of an inch नीचे नू आके shoulder drop दा mark लगाओ ते एस तो बाद हुन armhole depth लई असी 7.6 inches shoulder drop तो होर नीचे आके एक mark लगा मांगे 7.6 inches ते उस तो बाद जिमें उपर 7.2 inches या सेम इसे तरा center front तो side वाल नू भी असी 7.25 inches दा एक mark लगाल मांगे ते फिर top तो असी जिनना तीरे वाली side तो नीचे आ रहे हैं उनना ही असी center front तो भी एक mark लगाल मांगे विच इस एकल तो 8.3 inches तो एथे असी एक box फॉर्म करल मांगे एना दुन्ना points नो जोइन करलो एक straight line दे नाल एना दुन्नो points नो जोइन करन दे बाद इस line नो 90 degree angle दे नाल असी उपर तीरे वाली line दे नाल भी match कर दे मांगे इस दे बाद अजेडी horizontal line दो कितिया एना असी round chest लई further extend करांगे but before that let's name these points as D, E and F F to E is equal to 7.6 inches after this on line D, E असी round chest दा 4th part एथे mark करांगे round chest is equal to 40 inches, divide it by 4, the answer will be 10 inches we will add half inch to it, ते ए बन जाएगा 10.5 inches इस दे बाद होना सी लमांगे round waist measurement दा 4th part 34 divided by 4 is equal to 8.5 inches, add half inch ease to it and it will become 9 inches ते B तो असी side line वाली side नू 9 inches ते mark लगांगे, ते जिवे होने ते A to B is equal to 15 inches, similarly ओथे waist दी side वाला line dot mark करन ले असी top तो 15 inches नीचे आके एक dot लगांगे and then we will join dot B and dot H ते होने हो गई साड़ी waist line होने waist line वाले point H नू, chest line वाले point G दे नाल असी एक straight line दे नाल जोईन कर दे वांगे that's it, होन रह गया सिरो आम होल दा कर्व ते उसतो पहला, नेक दी width दा mark लगाले नेया 3 inches, ए ड्राफ्ट लगाले या 3 inches and नेक depth लगाले नेया 4 inches for front ते फेर एनू एक pattern maker दे नाल असी थोड़ा जा कर्व दे नाल असी जोईन करना या ते ओदे पहलना तुसी यह थे एक perpendicular एक box form कर लो and then go 1 inch up diagonally and then join it with a very gentle curve that's it, होन इस दे बाद असी front दे आम होल कर्व लही 1 inch उपर जाके एक dot mark कर लो ते जेडी असी E F line mark की थी 7.6 inch लंबी ओदा center point mark कर लो it will be coated to 4 इद दा इंची टेप नू फोल करके भी असी figure out कर सकते यह center ते एथे एक dot mark कर लो ते एदे तो 1 4th of an inch अंदर आके इक mark लगा लो ते फिर point F नू इस dot दे नाल इक straight line दे नाल join कर दो इस point नू mark की था I join these two points F and I with a straight line and then form a curve crossing that point that we marked 1 inch diagonally and एक जेंटल जा curve front armhole लही असी इथे बना लवांगे so that's our front armhole curve हुन front दा draft बिल्कुल complete है I will use red pen for back F to I असी एक straight line नाली join करनाया ते यही तो diagonal one and a half inches दा एक dot mark कर लो front ले यसी one inch diagonal dot mark कीता सी और back ले यसी one and a half inches diagonal dot mark करांगे ते फिर F to I नू एक straight line देनाल मैच करांगे and उस्तो बाद जड़ा नीचे one and a half inches दा dot mark कीताया ओनू cross कर दे हुए G point देनालेनू curve देनाल मैच कर देना ते हुण साड़ा back दा जड़ा हम whole curve या ओवी complete हो चुकाया हुण सी back neck depth लई ए तों half inch नीचे आके एक mark लगालो ते बाद विच एनू वी curve देनाल side दे जड़ी neck width दित्ती सी ओस point देनालेनू curved line देनाल join कर दो that's it हुण साड़ी back दी neck line भी complete है ते इस तो बाद आखरी line है shoulder slant neck दी जड़ी width वाला point या उत्तों लेके जित्ते हैसी C point तो 3 4th inch नीचे आके F point मा कीता सी है ना दुनानू जोड़ दो ते ए हो गई साड़ी shoulder slant with this our basic bodice draft is complete हुन इस दे बाद अपने draft दे center विच on fold दा मार्क लगा लो क्योंकि जदो असी draft नू अपने कपडे दे उपर adapt करनाया था असी कपडे नू center तो fold करके cut करनाया draft 1 4th measurement दा बने आया ते इसे तरह इत्ते असी on grain दा भी एक निशान लगा लवांगे ताकि असी draft नू अपने कपडे दी कन्नी दे parallel adapt करिये ताकि सदा कपड़ा जड़ा वाड़े ते ना कठोवे ते इस दे अलावा असी अपनी जड़ी draft हुन दिया यह दे विच कोई भी margins नहीं हुन दिया seam allowances यह दे विच कोई included नहीं हैगे ओ असी अपने जदो working pattern बना मांगे ओ दे विच इंक्लूड करांगे ते मैं इस तो अगली वीडियो दे विच तवा नू working pattern किदा बनानाया कित थे असी किनिया margins लैनी आया ओ सारी मैं तवा नू चीज दस हूंगी अगली वीडियो दे विच अगर तवा नू वीडियो अच्छी लगी हुए दे प्लीज हिट दी लाइक बटन if you haven't subscribed then please subscribe to my channel and अपने views, अपने experiences प्लीज मिन्नो नीचे comment section दे विच comment करके दसना कि तवा नू वीडियो किदा दी लगी helpful लगी या नहीं so मिल दे आं दुबारा दे लाइक नवी वीडियो दे नाल till then bye bye take care and thank you so much for watching